Honda Elevate में भले ही आपको टर्बो या फिर कोई हाइब्रिड ऑप्शन अभी तक देखने के लिए नहीं मिला है, लेकिन इस कार में जो एक चीज है जो कि इसके कॉम्पिटिटर अभी तक नहीं दे पाए हैं, वो है अच्छी बिल्ड क्वालिटी।
ये भी मेरी गलती है।
और आपको इस नई Honda Elevate में काफी बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी मिलने वाली है, क्योंकि इस कार में एडवांस बॉडी फ्रेम का जो यूज है वो किया गया है, जिससे इस कार के स्ट्रक्चर की जो स्ट्रेंथ है वो और भी बेहतरीन बन जाती है। इस बॉडी फ्रेम की जो खासियत है वो ये है कि ये बॉडी फ्रेम एक्सीडेंट्स के टाइम पर जो एकदम से पैसेंजर्स को शॉक लगता है वो इस बॉडी स्ट्रक्चर से काफी कम हो जाएगा, क्योंकि खासकर जो एक्सीडेंट्स है वो आपकी कार के फ्रंट से ही होते हैं। और इस कार का जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से डिजाइन है कि जैसे ही इस कार का एक्सीडेंट होता है तो उस चीज का जो पूरा इम्पैक्ट है वो सिर्फ फ्रंट में ही ना रहकर पूरी बॉडी के अंदर ही एब्जॉर्ब हो जाएगा, जिससे जो पैसेंजर्स को चोट लगने के चांसेस है वो बहुत ही कम हो जाते हैं। कुछ ऐसी ही टेक्नोलॉजी आपको कुछ फोक्सवैगन की कार्स में भी देखने के लिए मिलती है, इसीलिए फोक्सवैगन की कार्स की भी बिल्ड क्वालिटी काफी बेहतरीन है। और इस सेफ्टी को और बेहतरीन बनाने के लिए इस कार में आपको एडेस भी मिलता है और सिक्स एयरबैग्स भी मिलते हैं। और इस कार का जो क्रैश टेस्ट है वो भी हर एंगल से हो चुका है, लेकिन उसकी रिपोर्ट्स अभी तक सामने नहीं आई है। लेकिन कंपनी का ये दावा है कि नई Honda Elevate crash test में काफी बेहतरीन परफॉर्म करने वाली है। साथ ही कंपनी ने इस कार को इस तरीके से डिजाइन किया है कि अगर इस कार से कोई छोटा मोटा एक्सीडेंट हो भी जाता है तो तब भी ये कार आपकी प्रॉपर फंक्शन में रहेगी और आपको कार चलाने के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे Honda Elevate का जो प्लेटफॉर्म है वो आपकी होंडा सिटी के ऊपर ही डिजाइंड है, लेकिन फिर भी कंपनी ने इसको और भी ज्यादा सेफ बनाने की पूरी कोशिश करी है।
मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
और ये चीज शायद हमें इस कार के क्रैश टेस्ट में भी दिख जाएगी। और जहां तक इस कार का क्रैश टेस्ट रिजल्ट है वो आपको चार या पांच स्टार ही देखने के लिए मिल सकता है। वहीं जो अभी तक इसका सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है वो है Hyundai Creta, जो कि अभी तक बस तीन स्टार ही स्कोर कर पाई है।
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
और दूसरी तरफ है हमारी टाटा हैरियर, जिसका खासकर सेफ्टी में इन कार से कंपैरिजन करना ही बेकार है,
ए, बदल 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 भाई भाई।
क्योंकि उस कार ने क्रैश टेस्ट में बैरियर को ही उखाड़ दिया है। तो अगर सिर्फ सेफ्टी की बात है तो उसमें टाटा आज भी आगे ही है। तो भले ही Honda Elevate में अभी तक कोई टर्बो वेरिएंट आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा है, लेकिन उसके बाद भी आपको इस कार में होंडा की वीटेक टेक्नोलॉजी देखने के लिए जरूर मिल जाएगी। और साथ ही होंडा के जो इंजन्स हैं वो काफी लॉन्ग टाइम के लिए रिलायबल भी रहते हैं और ऐसी पावर की कोई खास कमी भी आपको फील नहीं होगी। लेकिन जो फन आपको एक 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन दे सकता है, उसका जो एक्सपीरियंस है वो थोड़ा अलग ही लेवल का है। और ऐसा भी नहीं है कि होंडा के पास टर्बो इंजन नहीं है, बल्कि जो आपकी होंडा सिटी है उसका एक टर्बो वेरिएंट भी अवेलेबल है, लेकिन वो इंडिया के अंदर नहीं है। और उस कार की जो पावर है वो आपकी फोक्सवैगन वर्टस से और नई हुंडई वरना टर्बो से दोनों से ही ज्यादा है, क्योंकि उस कार में आपको 1.5 लीटर वीटेक प्लस टर्बो भी मिल जाता है। और वीटेक के साथ में टर्बो एक बहुत ही डेडली कॉम्बिनेशन बनकर साबित होता है। तो अगर होंडा अपने टर्बो इंजन को इंडिया के अंदर ले आता है तो भले ही उसका प्राइस थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो, लोग उसी कार को ही खरीदना प्रेफर करेंगे। और क्या आप भी होंडा के टर्बो इंजन को इंडिया में देखना चाहते हैं, बात भी कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और कार के बारे में जानकर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और Honda Elevate की जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है, साथ ही कार लॉन्ग टाइम के लिए भी काफी रिलायबल है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।
Oh, I don't wanna take you home with me.